हे लवर्स कैसे हो आज के वीडियो है कि क्या आपका पाटनर आपसे सच्चा प्यार करता है या फिर बस एक दिखावा है या फिर आप धोखे में हैं तो इसी चीज़ को टेस्ट करने के लिए देखें अनकंडिशनल लव क्या होता है अनकंडिशनल लव का प्रॉमिस हर एक र हो रहे होते हो अब इसका पता आपको कैसे लगेगा अनकंडिशनल लव का मतलब होता है आपके लिए सब कुछ करना जो साथ फेरों के बाद भी लोग नहीं कर पाते जस्ट पोर यू जस्ट पोर यूर बैटर में तुम्हारी फ्यूचर्स तुम्हारी ड्रीम्स और तुम् इसलिए वो सब कुछ कहतम हो गया तो ऐसा बिलकूल भी नहीं हैं सच्चा पार्टनर आपको हमेशा complete फिल कराएगा, वो आपको ऐसा फिल कराएगा, जैसे कि आप कल ही मिले हैं, और हर एक दिन के साथ आपकी लाइफ, यानि कि आपकी जो लव लाइफ है, वो और ग्रो करते जा रही है और आप day by day खुश होते जा रहे हैं, अगर आपके साथ आपका पार्टनर आपसे सचा प्यार नहीं कर रहा है, अगर आपका पार्टनर आपसे सचा प्यार नहीं कर रहा है, तो उसकी सबसे पहले निशानी होती है, कि वो आपसे जूट भूलना शुरू कर देंगे, जेको छोटे-मोटे जूट की बात नहीं कर रही हूं, मैं कर र मैं बहुत खुश रहता हूं अगर कोई इंसान घर से जादा बहुत खुश रहने लगे यानि कि घर में वो इंसान पसंद दीदा नहीं है या फिर उसे मैंने तुम्हारे बट्टे पे या हमारी अनुमसरी पे या फिर हम बॉर्फरंड गर्फरंड है इसलिए चोड़ो आज वैलेंटाइन डे है तो आपको गिफ दिला देता हूं अगर वो सिफ ऐसी फॉर्मिलेटी करता है और आपको खुश ना करने के लिए बस दिखावे के ल तो पिर जान लेजे कि वो आपसे त्यार अब नहीं करता आपकी नो और आपकी येस से उसे पर्ट नहीं पड़ेगा वो अब आपके लिए नहीं जीता ऐसी चीजें आपको वो अपने हरकतों से यानि कि अपने काम से दिखाने की और जदाने की कोशिश करेगा कि तुम हो या फिर ना हो तुम्हारा येस और नो मेरे लिए मैटर नहीं करता नोटिस करो कि रिलेशनशिप के स्टार्टिं से और अभी तक के जर्मी में क्या क्या चीज़ें चेंज़ें आई हैं क्या आपकी लाइफ में कुछ इंप्रूब्मेंट्स आया हैं लाइक यूर ड्रीव, यूर हैल्थ, यूर वेल्थ, यूर माइंट, पीसफुलनेस, आपकी क्या जिंदगी में शांती आई है या फिर जब से आप रिलेशनशिप में आये हैं तब से प्रश्टेट और परिशान ही रहते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है खोनी करड़, देखो अकसर एक्स्ट्रामेरिटर के अफेर के चर्चे आपने सुने होंगे और इन दिनों एक्स्ट्रामेरिटर अफेर और तोखा देना ये गौम से बाती हो चुकी हैं, क्या ये सारी चीजें आपको सताती, देखिए ये मुझे छोड़ देगी, या फिर ये मुझे छोड़ देगा, और मेरा क्या होगा, तो क्या खोनी करड़ आपको सताता है, इत मीज कि आपका लव इतना स्ट्राम नहीं रहा, अगर आपका पार्टिर आपसे सच्छा प्यान नहीं करता, तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने बेनिफिट के लिए कुछ भी करेगा, जैसे कि तुम्हारी तर्वियत खराव है, अगर उसे पिसिकल नेट्स है, तो वो बिना तुम्हारी परवा के, वो अपनी नेट्स को पूरा करेगा, जब रस्ती, तुम्हारे लिए वो चीजे करना जो तुम्हें पसंद नहीं है, व तुम्हें करियर को भी ड्रॉप कर दो, विकॉस मैं हूना, तुम मेरे भरो से रहो, अकर ऐसी चीजे को कराता है, अपने बेनिफिट के लिए, यानि कि वो आपसे सचा प्यार नहीं करता, लास्ट बट सबसे इंपॉर्टन चीज़, एक सैंटेंस जो सब कुछ बता जाता ह वो है कि देखो, मैंने तुम्हारे लिए इतना कुछ किया, तुमने मेरे लिए कुछ नहीं किया, और यह तुमने प्यार किया था, यह सौदे बाजी, कि एक दो, एक लो ऐसा कुछ अगर आपका पार्टनर भी आपके साथ जताता है, कहता है, तो समझ रहें कि आप प्यार म नहीं ठोके में है, देखे, मेरा इंटेंशन किसे के रिलेशनशिप को तोड़ना नहीं है, अगर आप यह सारे सिंटम्स अपनी रिलेशनशिप में देख रहे हैं, तो बैट के बाद के जए, क्या प्रॉब्लम है, उस चीज़ को सौट आउट के जए, कई बार वर्क के प् प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप जानने की कोशिश केजिए कि क्या हुआ है, अगर आपकी प्यार में नरिश्मेंट की ज़ुरत है, तो प्लीज अपने आपको थोड़ा ताइम देजे, घूमने चाहिए, एक दूसरे को फिर से समझेए, और अपना जो रिलेशनशिप का ग जूरिंगी तक्यू.